हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cook with Avantika Rasoi पे। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस, आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ पंजाबी स्टाइल छोले भटूरे की रेसिपी। पूरे वीडियो को ज़रूर देखिएगा। साथ ही हम बात करेंगे फूले फूले भटूरे किस तरीके से हमें बाहर जैसे मार्केट जैसे बनाने चाहिए। तो चलिए आइए बनाना हम स्टार्ट करते हैं हमारे छोले भटूरे। छोले भटूरे बनाने के लिए सबसे पहले हमें भटूरे का भटूरे का डो लगाना होगा, जिसके लिए यहाँ पे मैंने ली है दो कप मैदा। अगर वेट में बात करें तो यहाँ पे मैंने जो मैदा लिया है उसका वेट है पाँच सौ ग्राम। आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर सकते हैं या फिर वेट करके भी मैदे को ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसे अच्छे से छान लेंगे। अगर आपके पास पहले से छनी मैदा उसे फिर से छान लीजिएगा, छानना बहुत ज़रूरी है। साथ ही हम लेंगे वन टीस्पून के करीब पाउडर शुगर। भटूरे में हमेशा हलवाई जो है पाउडर शुगर का ही इस्तेमाल करते हैं, खड़ी चीनी को आपको इस्तेमाल नहीं करना। इसे अच्छे से छान लेंगे। साथ ही डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक। वन एट्थ टी स्पून के करीब डालना है हमें यहाँ पे बेकिंग सोडा। भटूरे में हमेशा बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बेकिंग सोडा का ही इस्तेमाल करना चाहिए। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। इसके बाद में मिक्स करने के बाद में हमें यहाँ पे ऐड करना है थ्री टेबल स्पून के करीब रिफाइंड ऑयल। ऑयल डालने से भी आपके भटूरे जो है काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं और इसमें जो मोइन लगता है ना उसकी वजह से भटूरे के अंदर जो जालियाँ पड़ती हैं, इसलिए ऑयल डालना बहुत ज़रूरी है। साथ ही अब हम डालेंगे आधी कटोरी फ्रेश दही। यहाँ पे आपको खट्टे दही का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपके पास दही नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप यहाँ पे साइट्रिक एसिड या फिर हल्का सा नींबू का रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपके भटूरे परफेक्ट बन जाएंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हमें भटूरे का डो लगाने के लिए गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना चाहिए। गुनगुने पानी से जो मैदा है वो अच्छे से सेट हो जाती है। साथ ही साथ भटूरे का जो डो लगाते हैं उसे हमें गूंदना नहीं चाहिए। यहाँ पे हमें मैदा इकट्ठी कर ली है, थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे। इसके बाद में मैदे को अच्छे तरीके से हमें कम से कम पाँच से सात मिनट तक इस तरीके से हमें पटकना है और इस तरीके से रफ करना है। रफ करने से क्या होता है, मैदे में खिंचाव आता है और बिना गूंथे हुए भी मैदा आपकी सेट हो जाएगी। इसमें जो भी सामग्री आपने डाली है, चीनी, दही, नमक, बेकिंग सोडा, सारी चीज़ें अपनी जगह सेट हो जाएंगी। इसीलिए हलवाई भी इसी तरीके से इसे रफ करते हैं और साथ ही साथ पटकना बहुत ज़रूरी है। पटकने से क्या होता है, इसमें एयर डेवलप होती है, जिसकी वजह से भी भटूरे बहुत अच्छे सॉफ्ट और फूले फूले से बनते हैं। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपको भी रफ कर लेना है। अभी आप देख सकते हैं मैदा रफ करने में टूट रही है। जब ये फॉर्मेट हो जाएगी ना तब ये मैदा बिल्कुल भी नहीं टूटेगी। अब इस तरीके से हमें मैदे को फिर से इकट्ठा कर लेना है। साथ ही साथ अब हमें इसे सेंटर में रख लेना है।
गाइस, होता क्या है कि यहाँ पे मैदे को जो है ना अक्सर करके लोग क्या करते हैं कि गूंदते हैं, तो भटूरे के मैदे को कभी भी गूंदा नहीं जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा हम यहाँ पे सेंटर में लगाएंगे ऑयल। इससे क्या होगा, जब हमारी मैदा फॉर्मेट होगी ना तो ऊपर की जो लेयर है वो ड्राई नहीं होगी। गीले मलमल के कपड़े से इसे ढक देंगे, रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। जब तक कि मैदा रेस्ट कर ले तो यहाँ पे हम छोले का मसाला ऐड कर लेते हैं। एक मिक्सी के जार में मैंने कुछ कलियाँ लहसुन की और थोड़ा सा टुकड़ा अदरक का लिया है, साथ ही कुछ गरम मसाला लिया है। सारी चीज़ें हम एक साथ ही ग्राइंड करेंगे। स्वाद के अनुसार यहाँ पे रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर ले लेंगे हम। इसके साथ ही हम लेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर ले लेना है। साथ ही हमें लेना है एक मीडियम साइज़ का रफली चॉप किया हुआ प्याज। मसाले को हमें अच्छे तरीके से बंद करके ग्राइंड कर लेना है। मसाले को जब ग्राइंड करें तो आप पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत कीजिए। आप देख सकते हैं मसाला ग्राइंड होने के साथ कितना स्मूथ और इसका टेक्सचर कितना चेंज हो गया। यहाँ पे मैं ओवरनाइट भीगे हुए यहाँ पे मैंने लिए छोला चना, इसे मैंने ओवरनाइट भिगो दिया था और कम से कम तीन विसल आने तक मैंने इसे पका भी लिया है, यानी कि बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के बाद जो छोले के साथ पानी होता है उसे भी मैंने यहाँ पे एक बाउल में रख लिया। इसे हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस में मैंने एक प्रेशर कुकर रखा है। प्रेशर कुकर में यहाँ पे हम ऑयल डालेंगे। ऑयल जो भी आप खाना पसंद करते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। तेज़ पत्ता डालेंगे, साथ में जो हमने मसाले ग्राइंड करे थे उसे डाल देंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब मसाले को हमें तब तक पकाना है जब तक कि मसाले से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है और पके हुए मसाले की खुशबू नहीं आने लगती है। तो आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन चुका है, ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब यहाँ पे हम उबले हुए यहाँ पे छोले चने डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो से तीन बार इसे टर्न करते रहना है, उलट पलट करते रहना है ताकि छोले में मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। साथ ही जो हमने छोले का पानी रखा था वो भी हम ऐड कर देंगे ग्रेवी के लिए। अगर कम लगे तो आप ऊपर से पानी ऐड कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार यहाँ पे हम नमक ऐड कर देंगे और प्रेशर कुकर की जो ढक्कन है उसे हम बंद कर देंगे और यहाँ पे दो से तीन विसल आने तक इसे हमें पका लेना है। तो यहाँ पे हम प्रेशर कुकर को बंद कर देते हैं, कवर कर देते हैं। यहाँ पे देखते हैं हमारा ये जो डो है डो है वो अच्छे से फॉर्मेट हो चुका है और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। और मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी अच्छे से यहाँ पे जालियाँ साइड में पड़ गई हैं। तो अब हमें क्या करना है, डो को हल्के हाथों से यहाँ पे इस तरीके से हल्का सा मसल लेना है ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा एयर हो वो निकल जाए अच्छे तरीके से। इस तरीके से करने के बाद में डो को साइड में रख लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसके छोटे छोटे से पोर्शन लेके इसमें पेड़े तैयार कर लेने हैं। जैसे कि हम रोटी के लिए पेड़े तैयार करते हैं ना, उसी तरीके से हमें इसमें भी पेड़े तैयार कर लेने हैं। कुछ इस तरीके से बंद करते हुए, जिस तरीके से कचौड़ी वगैरह फिल करते हैं ना, बस उसी तरीके से हमें इसके पेड़े बना लेने हैं। बहुत ज़्यादा इसमें हमें प्रेस नहीं करना, बस हल्के हाथों से करना है।
अब एक चकला लेंगे या फिर आप काउंट काउंट किचन काउंटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं चकले का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें ऑयल लगाएंगे हम हल्का सा। ऑयल लगाने के बाद में इस तरीके से बेलन की मदद से हमें बिल्कुल पतला सा भटूरा बेल लेना है। जितना पतला आप बेल सकते हैं उतना पतला आप बेल लीजिए, क्योंकि भटूरा जितना पतला होता है उतना ही ज़्यादा टेस्टी होता है और उतना ही ज़्यादा ये अच्छे से फूलता भी है। आपने देखा होगा कि जब भी हम मार्केट में भटूरे खाने जाते हैं उनके बहुत अच्छे से फूले फूले भटूरे होते हैं और काफ़ी लाइट वेट होते हैं और बहुत अच्छे से फूले हुए भी होते हैं। उसका कारण ये है कि हलवाई जो होते हैं ना भटूरे को बहुत ही ज़्यादा पतला बेलते हैं। तो जितना कोशिश कीजिए कि जितना पतला आप बेल सकते हैं उतना पतला बेल लीजिए। यहाँ पे मैंने ऑयल पहले से रख रखा था गर्म होने के लिए। ऑयल आपका इतना गर्म होना चाहिए कि ऑयल में से अच्छा खासा सा धुआं निकल रहा हो। अगर ऐसा नहीं है तो आपके भटूरे अच्छे से नहीं फूलें। तो हाई फ्लेम में हमें भटूरों को डाल देना है ऑयल में। बहुत अच्छे टेम्परेचर के ऑयल में हमें इन्हें फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल हलवाई जैसा हमारा भटूरा फूला फूला बन के तैयार हो गया है। तो यहाँ पे अब हम दूसरे भटूरे को भी इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। याद रखिएगा गाइस कि आपको बिल्कुल हाई फ्लेम के ऑयल में ही डालना है। ऑयल इतना गर्म होना चाहिए कि ऑयल में से धुआं निकल रहा हो, तभी आपके भटूरे अच्छे से पकते हैं और अच्छे से फूलते हैं और काफ़ी अच्छे से इसमें अंदर से जालियाँ आती हैं। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट वाले फूले फूले से भटूरे हमारे बन के तैयार हो गए हैं। तो चलते हैं अब हम चेक कर लेते हैं हमारे छोलों को कि कैसा है हाल उनका। छोले भी हमारे अच्छी तरीके से पक चुके हैं और आप देख सकते हैं कलर और टेक्सचर कितना अच्छा आया है। दस मिनट से दस से पंद्रह मिनट में आपके ये छोले बन के रेडी हो चुके हैं। तो अब यहाँ पे हरी धनिया पत्ती डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम कर लेते हैं सर्व पापड़, सलाद और छोले के साथ ये भटूरों को। और आप देख सकते हैं कितने फूले फूले और बस देख के ही मन हो रहा है कि इसे मैं फटाफट से अभी खा। दोस्तों अगर आपको मेरी आज की रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कीजिए, रेसिपी को आगे से आगे शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ऑल का बटन दबाइए ताकि आपको मेरी नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन इसी तरीके से मिल सके। रेसिपी को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you so much guys, please enjoy in chole bhature. Thank you.